बच्चों की कहानी, शेर और खरगोश। एक समय की बात है, जंगल में एक शेर रहता था। वह हमेशा जंगल में रहने वाले जानवरों को खा जाता था। इस वजह से जंगल के सभी जीव जंतुओं को शेर से बहुत डर लगता था। एक बार सभी जानवरों ने मिलकर शेर के साथ एक समझौता कर लिया कि रोजाना एक जानवर शेर के भोजन के लिए स्वयं उसके पास चला आएगा। शेर यह बात मान गया। उस दिन से रोज एक जानवर अपनी बारी से शेर के पास पहुंच जाता था और दूसरे जानवर बिना डर के जंगल में घूमते। एक बार खरगोश की बारी आई। वह धीरे धीरे शेर के पास जा ही रहा था कि अचानक रास्ते में उसे एक तरकीब सूझी। वह बहुत देर करके शेर के पास पहुंचा। शेर भूखा होने के कारण बेचैन अपनी गुफा के बाहर चक्कर लगा रहा था। खरगोश को देखते ही शेर गरजा और बोला, अरे खरगोश, तुम इतनी देर से कहाँ थे? भूख से मेरी जान निकली जा रही है। खरगोश बोला, क्या बताऊं महाराज, हम पांच भाई आपकी सेवा के लिए आ ही रहे थे, परंतु रास्ते में एक दूसरा शेर मिल गया। वह बोला कि वह जंगल का राजा है। उसने हम पर हमला कर दिया और मेरे भाइयों को खा गया। महाराज, मैं किसी तरह अपनी जान बचाकर आपको यह संदेश देने पहुंचा हूँ। यह बात सुनकर शेर क्रोधित हुआ और बोला, कहाँ है वह दुष्ट जो अपने आप को राजा बता रहा है? मुझे दिखाओ, मैं अभी उसका काम तमाम कर दूंगा। खरगोश शेर को कुएं के पास ले गया। जब शेर ने कुएं में झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। उसे दूसरा शेर समझकर वह जोर से गरजा और क्रोधित होकर उस कुएं के अंदर छलांग लगा दी। परंतु उस कुएं के अंदर कोई दूसरा शेर नहीं था। वहां तो केवल पानी ही पानी था। बाहर निकलने का कोई रास्ता भी नहीं था। शेर बहुत देर तक पानी के अंदर ही छटपटाता रहा और डूबकर वहीं मर गया। इस प्रकार नन्हे खरगोश ने अपनी चतुराई से अपनी और अन्य साथियों की जान बचाई। कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हम बुद्धि और विवेक से हम कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं।